हलो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि सी प्रोग्राम में कैसे इवन और और अड़ नमबर का प्रोग्राम लिखते हैं तो यह लास्ट प्रोग्राम था इसका कॉर्ड में डिलेट कर रहा हूँ तो यहां पे सबसे पहले हम लेते हैं दो व्यडिबल इंड आई और ऐन उसके बाद यहांपे हम और प्रिंटर फंक्शन लिखरें इसके अंदर यहांपे लिखते आई सबसे बहले हम जा रहे हैं, प्रिंट करने, इवन नमबर, तो यहां पर लिखते हैं, प्रिंट इवन नमबर्स और यहां पर लिखते हैं, इसकनर, %D, यहां पर, M % N, तो यहां पर लिखते हैं, इसको वाल्यू इसको वाल्यू ब्लिखते हैं, यहां पर, condition देयते है i less than equal to n i plus plus तो यहाँ पे if condition देयते है if i mod 2 double equal to 0 तो यह क्या print करेगा तो यहाँ पे हम print करायते है %d और slash new line में i का वैनल तो यह code को पहले execute करते है तो यह हमको 20 नमबर तक को program और even number प्रिंट करना चाहते है तो यहाँ पे लिखे 20 तो यह देखे 20 तक यह even number प्रिंट के अगर हम condition देयते है 100 तो यह 100 तक event number प्रिंट के तो चलिए इस code को explain करते है तो अगर आप कोई program को c में run कीज़ेगा तो सबसे पहले control main function के अंदर आता है उसके बाद यह अंदर उसके बाद इसके अंदर आएगा main function के ब्लॉक के अंदर यहां पर मैंने दो variable यहां पहला है i उसके बाद दूसरा है n तो यहां प्रिंटर function in print event number तो यह display करेगा output screen में यहां पर scanner function है % because क्योंकि n है end is attack तो यहां पर n का value जो कुछ भी इंटर करेंगे तो यह n में जाएगा तो हम यहां पर n का value 10 इंटर करते हैं आप कुछ भी इंटर कर सकते हैं 10, 20, 50 जो कुछ भी इंटर कीज़ेगा तो वह n रिसक करेंगा उसके यहां पर for 2 पाएगा यहां पर i का value start होगा 1 से चेक करेगा 1 less than equal to 10 condition true है यह चेक करेगा if i mod 2 तो i value 1 है mod 2 तो यहां पर remainder यह 1 return करेगा तो 1 w equal to 0 condition true नहीं है नहीं जाएगा इसके अंदर इसके बाद i का value increase होगा तो i 2 होगा तो चेक करेगा 2 less than equal to 10 condition true है तो यहां पर if 2 mod 2 i का value 2 है 2 mod 2 remainder यहां 0 है 0 equal to 0 condition true है तो यह print करेगा i का value तो 2 है i का value यह print किया तो यहां पर slash 10 है तो cursor printing करेगा new line तो उसके बाद यहां से फिर उपर जाएगा i का value increase होगा तो i 3 होगा चेक करेगा 3 less than 10 condition true है तो यहां पर 3 mod 2 तो यह remainder 1 करेगा 1 double equal to 0 condition true तो यह नहीं जाएगा उसके बाद यहां से उसके बाद यहां से उपर जाएगा i का value increase होगा i 2 mod locks cabin chain तो 4 mod 2 remainder 0 होगा 0 equal to 0 condition true है तो यह print करेगा i का value तो 4 print करेगा उसके प्राइब का वैलौ 5 है, चिक करेगा 5 less than 10, condition y Для true है. तो यहां 5 more to remainder 1ापर भून होगा, जर रिमेंटर साझ़ा होगा, 1 double equal to zero, condition 2 नहीं है, एहां अंदर नहीं print करेगा, आई का वैल अले तो i6 होगा चिक करेगा 6 less than 10 condition true है यहाँ 6 more to remainder होगा 0 0 equal to 0 condition true है घीर print करेगा i का value Então 6 यहाँ print करेगा slash index, cursor print करेगा new line is तो i7 होगा तो इसका चिक करेगा 7 less than equal to 10 condition true है यहाँ 7 more to remainder 1 होगा 1 double equal to 0 condition true नहीं है तो i का value print नहीं करेगा इसके आई क्या होगा एक हो जाएगा चेक करेगा 20 के डित विसmember कर हें मौ एके रोंडु होगा। एक राइक होगा 4 न सबसकर है तो यह है। 10 more 2 remainder यहाँ पर 0 होगा, 0 equal to 0, condition यहाँ पर true है, यह print करेगा i का value, तो 10 print करेगा, उसके बाद i का value 11 हो जाएगा, check करेगा 11 less than 10, n का value 10 है, तो condition यह true नहीं है, यह auto जागा podlub से, उसके बाद auto जागा mean function से, तो अगर n का value 10 देते हैं, तो यह output आएगा, अगर माल लेकि n का value 100 देते हैं, तो यह उसके बाद print करेगा 10, 12, 14, 16, और यह continue होगा 100 तो n के अनुसार value print करेगा event number, तो यह है एक simple code, जिसके थरू हम event number को print कर सकते हैं, एक दूसरा तरिका मैं आपको बताने जा रहा हूँ, event number print करने के लिए, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, in, यह code को date कर देते हैं, यहाँ पे सिर्फ i का value देते हैं, और यहाँ पे 100 देते हैं, फिक है, उतके बाद if condition को use ने करते हैं, तो यहाँ पे हम पहले value करेंगा, i का value start होगा 1 से, check करेंगा, 1 less than equal to, condition है 100, condition है, तो यह अंतर जाएगा, यह i का value print होगा 2, ठीक है, sorry, i का value 1 है, तो 1 print होगा, यहाँ पे हम i का value 2 से start करते हैं, तो 2 less than 100 condition true है, यह print करेंगा 2, उसके बाद i का value increase होजाएगा, यहाँ पे i का value 2 से 3 होजाएगा, उसके बाद check करेंगा 3 less than 100, यह i का value 3 print करेंगा, तो यहाँ पे हम post increment देते हैं, पहले i का value print करेंगा 2, उसके बाद increase होगा 3, तो यहाँ पे 3 होजागा 3 होने के बाद यहाँ पे एक और बाद increase होगा, तो इस तरह से, चलिए code को execute करते हैं, यह देखिए event number print होगा, 246 यह, यह दूसरा तरीका है, event number को check करेंगा, दूसरा तरीका मैं आपको बताने जा रहाँ कि, कैसे print करते हैं event number, तो यहाँ पे हम post increment को हटा जेते हैं, यहाँ पे हम कर देते हैं, यहाँ आई कर तो, i plus 2, तो यहाँ पे execute करते हैं, प्रोग्राम को, यह देखिए event number print होगा, 246, 8, 10, 12, 14, 13, 16, तो यह है event number, अगर यहाँ पे हम 10 देते हैं, तो event number 10 तक print होगा, 246, 8, 10, तो यह program कैसे work कर रहा है, यहाँ आई का वेली स्टार्ट होगा, 2 से, चेक करेगा, 2 less than, equal to 10, condition true है, यह print करेगा, i का value, i का value 2 है, 2 print किया, उसके बाद यहाँ पे गया, तो i equal to i plus 2, तो 2 plus 2, यहाँ पे value होगा 4, चेक किया, 4 less than equal to 10, condition true है, यहाँ पे अंदर आया, shopping उसकी अभी अबन यहां…… i का वैलो फोर है उसकी अभी यहांप मखसा करेका अं पाले सकला को, यहांप एकर आसे तेया, तो यहांप इकल गदने करेका 10 फुरुक्त्र का एकर अभी अभी पूरा हुब 10 चेक करेगा 10 less than 10, condition true है, तो यह print करेगा 10, उसके अदि यहाँ पे i का वाल होगा 10, उसके अदि यहाँ increase करेगा 10 plus 2, तो value होज़गा 12, चेक करेगा 12 less than 10, condition true नहीं हो, तो यह आट हो जगा part up से, और इसके बाद आट हो जगा main function से, यह तिसारा तरीका है, even number प्रिंट करने का, अगर यहीं आपको odd number प्रिंट करना है, तो यहाँ पे हम कर देते हैं i2, और यहाँ पे i का value 1, तो चेक करेगा यहाँ पे, पहले i का value 1 प्रिंट करेगा, उसका 1 plus 2, 3 हो जगा, चेक करेगा, 3 less than 10, condition true है, तो i का value 3 है, तो 3 प्रिंट करेगा, चलिए अगर इसके प्रिंट करेगा, रहते हैं, यह देखे, even number प्रिंट हो रहाँ, तो इस तरह से हम even number प्रिंट कर सकते हैं, दुसारा तरीका मैं आपको बता रहाँ, event number प्रिंट करने का, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, दुसारा तरीका event number प्रिंट करने का, तो in का एक value ले ज़िए हैं, यहाँ पर printf करा आपते हैं, printf function की यूज़ करते हैं, enter, event, sorry, odd number प्रिंट करते हैं, यहाँ पर लिखते है, odd numbers, तो यहाँ पर उसके बाद एस काना function यहाँ पर लेते हैं, %D लेखते हैं, और यहाँ पर आपर सेंट, n, उसके बाद यहाँ पर क्या करते हैं, i-10 एकोड़ द द ओर लेता है, i-10 एकोड़ द एकोड़ द एकोड़ त लेता हैं, यहां प्रिंट करेगा आई करें लो, प्रिंटर और पर सेंटर दी उसके बाद सराय सेंग और यहां पर आई और यहां पर आई प्लस प्लस करें लो, एक से इनकी जाओ, लिए कोट को एक्सेक्यूट करके देखते हैं तो यहां पर हम टेन्ट कर रहता है, देखें तो यह प्रिंटर रहाओ, ओन्टर यह और टंबर है तो यहां पर हम मैसेज है प्रिंट कर रहता है इंटर एनी नमबर ठीक है तो यहाँ पे एक्सेक्ट कर देते हैं यहाँ पे हम हंडर्ड देते हैं तो यह देखिए और नमबर फिट किया हंडर्ड देते हैं हम हाργ के इंटर करते हैं मैंने दो रखेज स्किन're प्रेज़ इंक सब्सक्राइब करें दो जुको जो क़ी इन डैंटर करते हैं कि स्कनर के इन में सब्सक्राइब है input fix value 5 condition is true, तो यह i mod 2, तो i mod 2, 1 mod 2 remainder 1, 1 not equal to 0, condition true है, यह 1 print करेगा, उसके बाइक का value 2 होगा, चेकर एगा 2 less than 5, condition is true, जो 2 mod 2 remainder होगा 0, 0 equal to 0, condition is not true है, यह नहीं चाहेगा, उसके बाइक का value 3 3 less than 5, condition is true है, 3 mod 2 remainder 1, 1 not equal to 0, condition is true है, यह print करेगा, i का value 3, उसके बाइक 4 होगा, 4 less than equal to, इनका value 5, condition is true, 4 mod 2 remainder 0, 0 not equal to 0, condition is false होगा, यह नहीं अंदर जाएगा, उसके बाइक का value 5 होगा, 5 less than 5, condition is true है, 5 mod 2 remainder 1 होगा, 1 not equal to 0, condition यह आपे, और true होगा, यह print करेगा, i का value 5, 5 print करेगा, i का value 6 होगा, 6 less than equal to 5, condition is false होगा, उसके बाइक 4 loop से auto जाएगा, और next, it auto जाए, mean point से, इस तरह से हम odd number पीट कर सकते है, इस code का यूसके, तो यह तो, code, जिसमें मैंने यह भी बताए कि, कैसे और और इवेन नमबर को फेड़ के जाता है इन सी लेंगेज में तो आज की वीडियो में एतना ही मेलते हैं नी वीडियो में नी टॉपिक इस था तो आसे करता हैं ये वीडियो आपको तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो पर लाइक कीजिए और प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए